जय हिंद दोस्तों, मैं RUPESH SAHU फिर से आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम एस से स्टार्ट होने वाली वोकेबलरी को कंटिन्यू करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कृपया कर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो एस से स्टार्ट होने वाले वोकेबलरी का जो पहला वर्ड है वो है स्लोवेनली। क्या है? स्लोवेनली। तो स्लोवेनली का मतलब क्या होता है? लापरवाही, ठीक है, लापरवाही करने वाला इंसान, ठीक है, लापरवाह इंसान हम इसको बोल सकते हैं। तो इसको हम याद कैसे कर सकते हैं? स्लो। तो देखो इस शब्द में ही आ रहा है स्लो, तो हम इसको जो इंसान हमेशा स्लो रहता है, ठीक है, उसे हम कहते हैं स्लोवेनली। लापरवाही टाइप का, अनटाइडी टाइप का, केयरलेस इन वर्क, जो काम में ध्यान ना देता हो, उसे हम कहते हैं स्लोवेनली, ठीक है। इसकी पार्ट्स ऑफ स्पीच हम देखेंगे तो ये एडजेक्टिव है। तो इसका एग्जांपल देखते हैं हम सेंटेंस में। शी इज़ ओफन रेप्रीमेंडेड, ठीक है, रेप्रीमेंडेड का मतलब होता है डांट फटकार लगाना। तो उसे ऑफन मतलब अक्सर उसे डांट लगाया जाता है फॉर हर स्लोवेनली हैबिट्स, उसकी लापरवाही आदतों के कारण, ठीक है। तो इसका यूज़ आपको समझ में आ गया होगा सेंटेंस में। तो स्लोवेनली का मतलब एक ऐसा इंसान जो स्लो रहता है, लापरवाह रहता है, ठीक है, लापरवाह, केयरलेस रहता है, ठीक है। अगला जो वर्ड है वो है सपल। सपल का मतलब होता है फ्लेक्सिबल, फ्लेक्सिबल या प्लांट, जिसको हिंदी में हम लचीला कहते हैं, ठीक है, हिंदी में हम क्या कहते हैं? लचीला। ये भी एक एडजेक्टिव है। इसका यूज़ देखते हैं सेंटेंस में। The supple limbs of the athletes, athletes की सपल लिम्स ने इम्प्रेस्ड किया एवरीबडी, मतलब हर किसी को, ठीक है। The supple limbs of the athletes impressed everybody, मतलब जो एथलीट्स की जो सपल लिम्स थी उसने सभी को क्या किया? इम्प्रेस किया। तो पहला वर्ड है स्लोवेनली, दूसरा जो वर्ड है वो है सपल। सपल मतलब होता है लचीला, स्लोवेनली मतलब होता है लापरवाह टाइप का इंसान, ठीक है। जो अगला जो वर्ड है वो है सेक्रिलीजियस। अगला जो वर्ड है वो है सैक्रिलीजियस। सैक्रिलीजियस का मतलब क्या होता है? डीसेक्रेटिंग। डीसेक्रेटिंग मतलब अपवित्र बनाना, ठीक है, अपवित्र बनाना। और प्रोफेन, प्रोफेन का मतलब होता है ईश्वर की निंदा करना, ठीक है। तो सैक्रिलीजियस का मतलब होता है ईश निंदा करना, भगवान की निंदा करना, ठीक है, आप भगवान को मतलब अपवित्र बनाना, ठीक है। अब इसका यूज़ देखते हैं हम सेंटेंस में। The communal riots in the city broke out as a result of sacrilegious act of one community. ठीक है, तो यहाँ पे एक वर्ड आ रहा है, आपको इसमें ध्यान देना है, ब्रोक आउट। इसको हम, इसकी फर्स्ट फॉर्म को हम कहते हैं ब्रेकआउट। ठीक है, ब्रेकआउट का मतलब होता है फैल जाना। ठीक है, जैसे कोरोना वायरस का ब्रेकआउट हुआ था, तो the communal riots in the city broke out, मतलब जो सिटी है उसमें जो दंगे हैं, सांप्रदायिक दंगे, वो फैल गए as a result of sacrilegious act of one community. मतलब किसके कारण? किसी एक कम्युनिटी ने सैक्रिलीजियस एक्ट कर दिया था, इसलिए। ठीक है, तो सैक्रिलीजियस का मतलब होता है अपवित्र बनाना, ईश निंदा करना। ये भी इसकी पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है? एडजेक्टिव है। ठीक है, यहाँ पे आप देख भी सकते हो जो एक्ट है ये नाउन है और नाउन से पहले ये आ रहा है, इसलिए एडजेक्टिव है। ठीक है, अब बढ़ते हैं आगे। अगला जो वर्ड है वो है शैंकफ्रॉ। अगला जो वर्ड है वो क्या है? शैंकफ्रॉ। इसका प्रोनाउंसिएशन क्या होगा? शैंकफ्रॉ। शैंकफ्रॉ। शैंकफ्रॉ का मतलब क्या होता है? कूलनेस और करेज। ठीक है, साहस और संयम, हम इसको बोल सकते हैं साहस और संयम। ठीक है, दो शब्द है इसके लिए, एक है संयम और दूसरा है साहस। तो ये दो शब्द इस, आ, इसके लिए हम कह सकते हैं। इसका यूज़ देखते हैं सेंटेंस में, the sang-froid of the army commander. ठीक है, जो आर्मी कमांडर का जो साहस और जो संयम था उसके कारण क्या हुआ? Saved the check post from being recaptured by the enemy. तो उन्होंने क्या किया? पोस्ट को सेव कर लिया। कैसे? जो दुश्मन के द्वारा रिकैप्चर्ड होने वाली थी उनको। ठीक है, तो जो कमांडर था, आर्मी कमांडर, उसके सैंगफ्रॉ के कारण उन्होंने बचा लिया पोस्ट को रिकैप्चर्ड होने से, किन दुश्मनों के, दुश्मनों से रिकैप्चर्ड होने से। ठीक है, तो ये है सैंगफ्रॉ। अगला जो वर्ड है वो है स्कॉर्च। स्कॉर्च मतलब क्या होता है? सीवियर पनिशमेंट। स्कॉर्च का मतलब क्या होता है? सीवियर पनिशमेंट। ठीक है, इसका यूज देखते हैं सेंटेंस में, the plague broke out in the province and people thought it to be a divine scourge. ठीक है, जैसा कि जो प्लेग है ये ब्रेकआउट हो गया था प्लेग का प्रोविंस में, तो लोगों ने सोचा कि यह जो है ये देवीय मतलब भगवान का सीवियर पनिशमेंट है। ठीक है, लोग, इंसानों पर, ये इन्होंने सोचा। अगला जो वर्ड है वो है साल्वेज। साल्वेज का मतलब होता है रेस्क्यू फ्रॉम लॉस, मतलब किसी को रेस्क्यू कर लेना। रेस्क्यू करने का मतलब है कि मुसीबत से बचा लेना। ठीक है, the army swung into action to salvage the havoc caused by the earthquake. तो जो भीषण जो अर्थक्वेक आया उसके कारण क्या हुआ, जो आर्मी है वो तुरंत ही एक्शन पर आ गई रेस्क्यू ऑपरेशन के लिए या साल्वेज करने के लिए। ठीक है, तो इसका जो पार्ट्स ऑफ स्पीच है वो क्या है? वर्ब है। तो साल्वेज का मतलब आपको समझ में आ गया। तो एक बार रिवाइज कर लेते हैं हम, एक और वर्ड देख लेते हैं, उसके बाद रिवाइज करेंगे, ठीक है। सल्ट्री, सल्ट्री का मतलब क्या होता है? स्वेल्टरिंग। स्वेल्टरिंग मतलब उमस भरा। कैसा? उमस भरा। इसको हम क्या कहते हैं? उमस भरा। देखेंगे इसका यूज सेंटेंस में, September and October are sultry months. जो सितंबर होता है और जो अक्टूबर होता है ये उमस भरे मंथ्स होते हैं बिकॉज ऑफ एक्सेसिव ह्यूमिडिटी। किसके कारण? क्योंकि इन मंथ में बहुत ज़्यादा ह्यूमिडिटी होती है, ठीक है। तो एक बार रिवाइज कर लेते हैं क्विक। तो पहला शब्द है स्लोवेनली। स्लोवेनली का मतलब होता है लापरवाह टाइप का इंसान, ठीक है। सपल का मतलब क्या होता है? लचीला। सैक्रिलीजियस का मतलब क्या होता है? सैक्रिलीजियस का मतलब होता है किसी को अपवित्र बनाना, ठीक है। और ईश निंदा हम इसको बोल सकते हैं। ब्लास्फेमी इसके लिए एक बहुत ही अच्छा सिनोनिम है, ब्लास्फेमी, ठीक है। इसके बाद है सैंगफ्रॉ। सैंगफ्रॉ का मतलब होता है संयम और साहस, संयम और साहस। स्कॉर्च का मतलब क्या होता है? स्कॉर्च का मतलब होता है सीवियर पनिशमेंट, सीवियर पनिशमेंट। साल्वेज का मतलब होता है रेस्क्यू फ्रॉम लॉस, किसी को मुसीबत से बचा लेना, ठीक है। सल्ट्री, सल्ट्री का मतलब होता है उमस भरा, स्वेल्टरिंग, ठीक है। तो अगला जो वर्ड है वो है सरमाइज। अगला जो वर्ड है क्या है? सरमाइज। सरमाइज का मतलब होता है अनुमान लगाना, गेस करना, ठीक है। सरमाइज का मतलब क्या होता है? अनुमान लगाना, ठीक है। आई सरमाइज्ड, इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है? वर्ब, ठीक है। जैसे कि आप यहाँ देखेंगे ये सब्जेक्ट है और सब्जेक्ट के बाद ये V two form of verb आई है, ठीक है। तो I surmised that he would not succeed, ठीक है। I surmised that he would not succeed in his attempt to exploit his wife, ठीक है। उसकी वाइफ को एक्सप्लॉइट करने में मुझे लगता है कि वो सक्सेस नहीं हो पाएगा, ठीक है, सक्सेस नहीं हो पाएगा। अगला जो वर्ड है वो है स्प्यूरियस। स्प्यूरियस का मतलब होता है फेक। स्प्यूरियस का मतलब क्या होता है? फेक। इसका सिनोनिम है फॉल्स, काउंटरफेट, फेक, ठीक है, जो रियल ना हो, ठीक है, फेक हो, उसको हम कहते हैं स्प्यूरियस। इसके लिए बहुत ही अच्छा शब्द है मैनिपुलेट, ठीक है, manipulate. There is glut of spurious drugs. Glut मतलब होता है एम्पल, एम्पल मतलब जिसकी प्रचुरता हो, ठीक है। There is glut of spurious drugs in the market, मतलब मार्केट में जो स्प्यूरियस ड्रग्स है इनकी क्या है? ग्लट है, प्रचुरता है, ठीक है, इनकी क्या है? प्रचुरता है।
अगला जो वर्ड है वो है स्टेमिना। स्टेमिना मतलब होता है स्ट्रेंथ, ठीक है। जैसे कि आप लोग रनिंग करने जाते होंगे तो आप देखते होंगे वहाँ पे कि किस व्यक्ति का स्टेमिना कितना है, ठीक है। स्ट्रेंथ इसको हम कहते हैं। She has a lot of stamina and works for hours together. तो उसकी जो स्ट्रेंथ है, उसके पास जो है बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ है और वो घंटों काम कर सकती है, ठीक है, किसी के साथ। तो ये था इसका सेंटेंस में यूज़। तो स्टेमिना मतलब क्या होता है, हिंदी में इसको हम कह सकते हैं सामर्थ्य। हिंदी में इसको हम क्या कह सकते हैं, सामर्थ्य, ठीक है। अगला जो वर्ड है वो है सुपरसीड। सुपरसीड का मतलब क्या होता है, टेक द प्लेस ऑफ, किसी का स्थान ले लेना, किसी का स्थान ले लेना। कब, जब वो रिटायर कर जाए, ठीक है। When the marketing manager was superseded by his junior, मतलब जो मार्केटिंग मैनेजर है वो सुपर सुपरसीड कर लिया गया है उसके जूनियर के द्वारा। कब, जब उसने रिज़ाइन कर दिया, ठीक है। तो रिज़ाइन करने के बाद उसके जूनियर ने उसका स्थान ले लिया। अगला जो वर्ड है वो है सागा, ठीक है। सागा का मतलब होता है a traditional story of heroic deeds, किसी की वीरता से भरी कहानी, किसी की वीरता से भरी कहानी को हम कहते हैं सागा, ठीक है। The saga of Indian soldiers, तो जो इंडियन सोल्जर्स की वीरता से भरी कहानी है, ऑन द वॉर, वॉर की फ्रंट इज बियॉन्ड डिस्क्रिप्शन, तो वो व्याख्या उस, वो जो है वो व्याख्या से परे है, ठीक है। The saga of Indian soldiers on the war front is beyond description, वो डिस्क्रिप्शन से कैसे है, परे है। अगला जो वर्ड है वो है सैलूटरी। सैलूटरी का मतलब होता है बेनिफिशियल। सैलूटरी का मतलब क्या होता है, बेने बेनिफिशियल, जिसको हम हिंदी में लाभदायक भी कहते हैं। हिंदी में हम इसको क्या कहते हैं, लाभदायक, फायदेमंद, ठीक है, फायदेमंद। Salutary working condition tends to improve the efficiency of the workers. यदि आप वर्कर्स को बेनिफिशियल कंडीशन दे, ठीक है, काम में कैसी कंडीशन दे, बेनिफिशियल, तो ये इम्प्रूव करती है उनकी वर्किंग इफिशियंसी को, ठीक है। तो salutary working condition tend to improve the efficiency of the workers. Salutary working condition workers की इफिशियंसी को क्या करती है, बढ़ा देती है। अगला जो वर्ड है वो है स्लैंडर। अगला जो वर्ड है वो क्या है, स्लैंडर। स्लैंडर का मतलब होता है किसी को डिफेम करना, डिफेमेशन, ठीक है, किसी का निरादर करना।
ठीक है, तो इसका यूज़ देखेंगे सेंटेंस में। The editor of the newspaper was charged with slander, मतलब जो एडिटर है न्यूज़पेपर का उसे चार्ज किया गया है स्लैंडर के लिए। किसके लिए? स्लैंडर के लिए। मानहानि हम इसको बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? मानहानि। ठीक है, तो आप लोगों ने सुना होगा डिफेमेशन का केस भी होता है। अगला जो वर्ड है वो है सेरेनिटी। सेरेनिटी मतलब होता है कामनेस, ट्रैंक्विलिटी। ठीक है, शांति जिसको हम बोलते हैं हिंदी में, शांति। ठीक है, तो ट्रैंक्विलिटी और कामनेस देखते हैं इसका यूज सेंटेंस में। The serenity of the valley in the evening overwhelmed the visitor. ठीक है, यहाँ पे एक शब्द आया है ओवरवेल्म्ड। ओवरवेल्म्ड का मतलब होता है लुभा लेना। ठीक है, ठीक है, लुभा लेना, मन मोह लेना जिसको हम बोल सकते हैं, ये होता है इसका मतलब। तो इसका हिंदी मतलब देख लेते हैं हम लोग। The serenity of the valley, जो वैली है उसकी शांति ने इन द इवनिंग, शाम के समय विजिटर को क्या कर लिया, अपनी ओर लुभा लिया। विजिटर्स को, जो भी वहाँ पे विजिटर जाते होंगे उनको क्या कर लिया, अपनी तरफ लुभा लिया। तो the serenity of the valley in the evening overwhelmed the visitors. अगला जो वर्ड है वो है समचुअस। अगला जो वर्ड है वो क्या है? समचुअस। समचुअस का मतलब होता है वैभवशाली, जो बहुत ही खर्चीला टाइप का इंसान होता है, लेविश होता है। ठीक है, वैभवशाली, ठीक है, जो बहुत ही खर्चा करता है, लेविश लाइफ स्टाइल को एंजॉय करता है, उसको हम कहते हैं समचुअस। ठीक है, समचुअस फीस्ट, फीस्ट मतलब होता है मुट्ठी। ठीक है, sumptuous feast was served on the occasion of the wedding, मतलब कहीं पे शादी हो रही होगी तो वहाँ पे बहुत ही वैभव, वैभवशाली तरीके से क्या किया गया, सर्व किया गया। ठीक है, शादी में। तो इसका मतलब होता है समचुअस। इस, आ, आप यहीं पर एक ईडियम भी इसी का एंटोनिम है, वो याद रख सकते हो, क्लोज फिस्टेड पर्सन। ठीक है, क्लोज फिस्टेड पर्सन, इसका मतलब वो इंसान जो बहुत ही कंजूस होता है। फिस्ट मतलब होता है मुट्ठी, जो अपनी मुट्ठी को हमेशा बंद करके रखता है। ठीक है, क्लोज फिस्टेड पर्सन। तो ये ईडियम भी बहुत आता है एग्जाम में, इसको आप याद रखोगे। इसका मतलब होता है कंजूस टाइप का इंसान। ठीक है, अगला जो वर्ड है वो है स्टेगनेंट। स्टेगनेंट मतलब होता है मोशनलेस, गति रहित। मोशनलेस, जो गति ना करे, एक ही स्थान पर स्टैटिक रहे। ठीक है, इसका यूज देखेंगे हम सेंटेंस में। स्टेगनेंट वाटर एमिट्स, मतलब जो स्थिर पानी होता है वो एमिट्स करता है फॉल स्मेल, गंदी स्मेल को। ठीक है, तो एक बार रिवाइज कर लेते हैं हम लोग फटाफट, फिर आगे बढ़ेंगे।
तो इस स्लाइड का जो पहला वर्ड है वो क्या है? सरमाइज। सरमाइज का मतलब होता है गेस करना, ठीक है, अनुमान लगाना। सरमाइज का मतलब क्या होता है? अनुमान लगाना। अगला जो वर्ड है वो है स्प्यूरियस। स्प्यूरियस का मतलब होता है डुप्लीकेट। स्प्यूरियस का मतलब क्या होता है? जो ओरिजिनल ना हो, ठीक है, मैनिपुलेट करके लाया गया हो, उसको हम कहते हैं स्प्यूरियस, ठीक है। स्टेमिना, स्टेमिना का मतलब होता है स्ट्रेंथ। स्टेमिना का मतलब क्या होता है? स्ट्रेंथ। सुपरसीड, सुपरसीड का मतलब होता है किसी की, किसी के पद को ग्रहण करना, किसी के पद को ग्रहण करना, ठीक है। सागा, सागा का मतलब क्या होता है? एक स्टोरी होती है जो कि किसी की वीरता से भरी हुई होती है, ठीक है। सैल्यूटरी, सैल्यूटरी मतलब होता है बेनिफिशियल। सैल्यूटरी मतलब क्या होता है? बेनिफिशियल। स्लैंडर, स्लैंडर का मतलब होता है मानहानि करना, ठीक है, किसी का अपमान करना। सेरेनिटी, सेरेनिटी मतलब होता है शांति, ठीक है। समचुअस, समचुअस मतलब होता है बहुत ही वैभवशाली, लैविश लाइफ स्टाइल जीने वाला इंसान, उसको हम कहते हैं समचुअस, ठीक है। स्टेगनेंट, स्टेगनेंट का मतलब होता है मोशनलेस, गति रहित, गति रहित, ठीक है। बढ़ते हैं आगे। अगला जो वर्ड है वो है सब्सटेंशिएट। सब्सटेंशिएट, ठीक है। सब्सटेंशिएट का मतलब होता है सपोर्ट करना। सब्सटेंशिएट का मतलब क्या होता है? सपोर्ट करना, वेरीफाई करना, ठीक है, वेरीफाई करना या सपोर्ट करना। प्रीवियस लेक्चर्स में मैंने आपको एक वर्ड पढ़ाया था जो कि सपोर्ट ना करने के लिए था, तो आपको कमेंट करके उस वर्ड को बताना है कि इसका एंटोनिम क्या होगा, ठीक है। और मैं आपको हिंट कर दूं कि वो जो वर्ड है वो यू से स्टार्ट होने वाला है। किससे स्टार्ट होने वाला है? यू से स्टार्ट होने वाला है। तो देखते हैं इसका use. It is difficult to substantiate his statement, मतलब ये बहुत मुश्किल है कि हम उसकी जो स्टेटमेंट है उसको सपोर्ट करें for want of solid proof, ठीक है, क्योंकि उसके उसमें जो है सॉलिड प्रूफ नहीं है, ठीक है। वो क्या चाहते हैं, यदि सॉलिड प्रूफ आप दो तो हम इसको सपोर्ट करेंगे, अदरवाइज सपोर्ट करना मुश्किल है। तो अगला जो वर्ड है वो है सेडिशन। सेडिशन का मतलब होता है राजद्रोह। सेडिशन के चार्जेस भी लगते हैं, ठीक है। रेवेलियन हम इसको कह सकते हैं, रेवेलियन हम इसको कह सकते हैं। देखते हैं इसका use. The prime minister of the state, मतलब जो स्टेट है उसके प्राइम मिनिस्टर वॉज चार्ज्ड। वो कैसे चार्ज किया गया? विद सेडिशन, राजद्रोह के केस में उनको चार्ज किया गया by the king and was executed, और उनको क्या कर दिया गया, वहाँ से हटा दिया गया, एग्जीक्यूट कर दिया गया, ठीक है। तो जो प्राइम मिनिस्टर थे स्टेट के, उनको जो किंग है उसके द्वारा राजद्रोह में पाया गया और उनको फिर पद से हटा दिया गया, ठीक है। अगला जो वर्ड है वो है स्टेंट। अगला जो वर्ड है वो है स्टेंट। स्टेंट का मतलब होता है असाइंड वर्क, दिया गया कार्य हम इसको बोल सकते हैं। किसी को आप जब आपके यहाँ मजदूर आते हैं तो आप जो उनको कार्य असाइन करते हैं उसको हम स्टेंट कहते हैं, ठीक है। दिया गया कार्य, दिया गया कार्य, असाइंड वर्क हम इसको कह सकते हैं। तो देखते हैं इसका यूज सेंटेंस में। Our servant performs his daily stint without grumbling. Grumbling का मतलब होता है बिना आनाकानी करे, मतलब सीधे तरीके से, ठीक है, संतोष पूर्वक हम कह सकते हैं। और ग्रम्बलिंग का मतलब होता है असंतोष, ठीक है। Our servant performs his daily stint, हमारे जो सर्वेंट होते हैं वो परफॉर्म करते हैं, उनको डेली जो असाइन किया गया काम होता है बिना किसी, आ, बोल सकते हैं हम इसको, आ, बिना किसी आनाकानी के, ठीक है। लोकल लैंग्वेज में आनाकानी का मतलब होता है कि विरोध के, ठीक है, तो आप इसको ऐसे समझ सकते हो। अगला जो वर्ड है वो है स्पैन। स्पैन का मतलब क्या होता है? डिस्टेंस, ठीक है, और डिस्टेंस वो भी किसकी? समय की। आ, आप इसको ऐसे भी समझ सकते हो, हम लाइफ स्पैन कहते हैं, ठीक है। लाइफ स्पैन मतलब जीवन का कार्यकाल, ठीक है। लाइफ स्पैन कम है, ज़्यादा है, तो स्पैन का मतलब होता है डिस्टेंस, और डिस्टेंस किसका? टाइम का, ठीक है। देखते हैं इसका यूज़ हम लोग। Within a short span of ten years, मतलब दस साल के शॉर्ट स्पैन में ही ही मेड रिमार्केबल प्रोग्रेस, उन्होंने ही, उसने क्या किया, बहुत ही रिमार्केबल प्रोग्रेस कर लिया अपने बिजनेस में, ठीक है। अगला जो वर्ड है वो है सुपरसीलियस। सुपर सीरियस, सुपरसीलियस होता है घमंडी इंसान, घमंडी व्यक्ति, जिसको हम हॉटी भी कह सकते हैं। Everybody resents the supercilious treatment of the manager, हर कोई रिसेंट करता है, मतलब विरोध करता है द सुपरसीलियस ट्रीटमेंट, जो घमंडी टाइप का ट्रीटमेंट होता है मैनेजर का, उसका, ठीक है। हर कोई क्या करता है, विरोध करता है। अगला जो वर्ड है वो है सावेज। सावेज का मतलब क्या होता है? असभ्य, ठीक है, जो बहुत ही ओल्ड टाइप का है, ठीक है, आदि मानव टाइप का हम इसको बोल सकते हैं। अनसिविलाइज्ड है, प्रिमिटिव है। प्रिमिटिव का मतलब ही होता है बहुत ही पुराने टाइप का, ठीक है। जैसे कि हम देखेंगे sati system is definitely a savage custom. जो सती सिस्टम था भारत में वो सही में कैसा था, एक सावेज कस्टम था, ठीक है, बहुत ही अजीब सा कस्टम था, इसको हम अजीब भी बोल सकते हैं, सावेज, अजीब सा, ठीक है। अगला जो वर्ड है वो है स्पोरेडिक। स्पोरेडिक का मतलब क्या होता है? स्पोरेडिक का मतलब होता है जो कभी कभार होता है, रेगुलर नहीं होता है, ठीक है, कभी कभार होता है, उसको हम कहते हैं स्पोरेडिक, ठीक है। अकरिंग इरेगुलरली, जो कभी कभार होता है, ठीक है। Sporadic firing from across the borders, जो कभी कभार वाली जो फायरिंग होती है बॉर्डर के आसपास, कंटिन्यूज थ्रू आउट the year, वो पूरे साल भर चलते रहती है। वो कैसे चलते रहती है? पूरे साल भर कंटिन्यू होते रहती है। अगला जो वर्ड है वो है स्टेटस क्यो। स्टेटस क्यो का मतलब होता है यथास्थिति, इसको हम प्रेजेंट कंडीशन या एग्जिस्टिंग पोजीशन भी कह सकते हैं, ठीक है, यथा स्थिति। India and Pakistan have agreed, ठीक है, भारत और जो पाकिस्तान है वो एग्री हुए टू मेंटेन स्टेटस क्यो, यथा स्थिति मेंटेन करने के लिए, in respect of line of control in Kashmir, ठीक है, कश्मीर में लाइन ऑफ कंट्रोल में। लास्ट वर्ड है आज के वीडियो का हमारा सुपर एनुएटेड। सुपर एनुएटेड का मतलब एक ऐसा व्यक्ति होता है जो पेंशन के साथ अपनी सर्विस से क्या होता है, रिटायर होता है, उसको हम कहते हैं सुपर एनुएटेड, ठीक है, रिटायर ऑन पेंशन, जो अपनी सर्विस से पेंशन के साथ क्या होता है, रिटायर्ड होता है। The superannuated army personnel are not satisfied, जो पेंशन के साथ रिटायर हुआ आर्मी पर्सनल है वो सेटिस्फाइड नहीं है विद their pension grade, उनकी जो पेंशन ग्रेड से उनसे। तो एस से स्टार्ट होने वाले कुल 52 वर्ड्स हैं, तो इस वीडियो में हम 26 कवर करेंगे, करते हैं, कर रहे हैं, और इसके बाद जो 26 और जो वर्ड हैं वो हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। तो एक बार इनको रिवाइज कर लेते हैं, फिर वीडियो को एंड करेंगे, ठीक है। तो स्पैन का मतलब होता है डिस्टेंस, और डिस्टेंस किसका, टाइम का। सुपरसीलियस का मतलब होता है हॉटी, ठीक है, घमंडी टाइप का जो इंसान होता है उसको हम सुपरसीलियस कहते हैं। साविस का मतलब होता है असभ्य, अनसिविलाइज्ड, प्रिमिटिव, अजीब सा, ठीक है, असभ्य जिसको हम कह सकते हैं। स्पोरेडिक का मतलब होता है अकरिंग इरेगुलरली, ठीक है, जो कभी कभार हो उसको हम स्पोरेडिक कहते हैं। स्टेटस क्यो का मतलब होता है यथा स्थिति, existing position, existing position. Superannuated का मतलब होता है एक ऐसा व्यक्ति जो पेंशन के साथ रिटायर होता है, उसको हम कहते हैं सुपर एनुएटेड, ठीक है। तो ये था आज का हमारा वीडियो। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो कृपया से लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड के साथ आप शेयर कर सकते हैं। धन्यवाद।